सो गाइस, मैं लेके आई हूँ लैक्मे का face it loose finishing powder जो कि 2024 का न्यू लॉन्च प्रोडक्ट है अंडर 300 रुपीज़। उसके बारे में मैं शेयर करूँगी अपना non sponsored review and feedback. So guys, चलिए स्टार्ट करते हैं video.
Hey guys, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल।
सो गाइस, ये है लैक्मे का the original collection face it loose finishing powder. House of Lakme का ये एक अफोर्डेबल न्यू लॉन्च प्रोडक्ट है और अभी कुछ दिनों से लैक्मे ने अपने बहुत ही अफोर्डेबल मेकअप प्रोडक्ट्स लॉन्च करे हैं जो कि ज़्यादातर अंडर थ्री हंड्रेड रुपीज़ अवेलेबल किए गए हैं। सो गाइज़, ये जो प्रोडक्ट है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं कि ये प्रोडक्ट करता क्या है। तो ये कहता है कि ये एक लूज़ फिनिशिंग पाउडर है जो कि लाइट वेट है, लॉन्ग लास्टिंग फार्मूला है, ब्लेंड करता है एफर्टलेसली और आपकी स्किन को देगा एक ल्यूमिनस ग्लो। ल्यूमिनस ग्लो कैसे देगा वो तो मैं बताऊंगी आपको आगे वीडियो में कि ये ल्यूमिनस ग्लो का फंडा क्या है। एक कॉम्पैक्ट, एक लूज़ पाउडर में ल्यूमिनस ग्लो देना थोड़ा सा यूनिक हो जाता है क्योंकि जो लूज़ पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर होते हैं ये ल्यूमिनस ग्लो की जगह मैट फिनिश देते हैं और लैक्मे कह रहा है कि ये जो प्रोडक्ट है आपको एक ल्यूमिनस ग्लो देगा, मतलब फेस को शाइनी इफेक्ट देगा। सो गाइस, बात करें प्राइस के बारे में तो ये है 15 ग्राम की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ। इसका M R P two eighty five rupees है और शेल्फ लाइफ थ्री ईयर्स की है। टू एटी फाइव रुपीज़ इसकी एम आर पी है, तो आफ्टर डिस्काउंट ये आपको two thirty two twenty rupees का मिल जाएगा। सो गाइस, ये जो प्रोडक्ट है इसकी पैकेजिंग आप देख सकते हो कि ये कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है। बॉक्स में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल है। एक मरून वाइन शेड में ये बॉक्स अवेलेबल किया गया है। और गाइस, जो ये कॉम्पैक्ट पाउडर, इसमें I think तीन से चार शेड अवेलेबल किए गए हैं। मैंने इसको अमेज़ोन से परचेज़ किया क्योंकि अभी ये कहीं भी अवेलेबल नहीं, इवन मैंने लैक्मे की वेबसाइट में भी नहीं देखा। धीरे धीरे ये नायका में, अमेज़ोन में सब जगह आपको मिलने लगेगा, लोकल स्टोर में भी मिल जाएगा, आप जहाँ से लेना चाहो ले सकते हो। अगर बात करें अंदर प्रोडक्ट के बारे में तो गाइज़, ये प्लास्टिक कंटेनर में लूज़ पाउडर आता है। बैक में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल दी गई है, लेकिन एक ड्रॉबैक है, इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट मिसिंग है, इंग्रेडिएंट लिस्ट नहीं बताई गई है। ये जो जार है ये प्लास्टिक जार है और ये जो जो जार की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। ओपन करने में गाइस जो अंदर आपको मिल जाता है इस तरीके का एक एप्लीकेटर मिलता है। एप्लीकेटर की क्वालिटी बहुत अच्छी है प्राइस के अकॉर्डिंग, और फिंगर को फंसाने के लिए एक टिप भी मिलती है। और आपको मिलता है अंदर, आप देख सकते हो इस तरीके का एक कैप टाइप की बंद मिलती है, जिसको आप ओपन कर लेंगे तो इस तरीके से आपका पाउडर जो है निकल के आएगा। गाइस एक बात इस पाउडर के बारे में, इस पाउडर में है स्पार्कल्स, ग्लिटर पार्टिकल्स, बहुत फाइन ग्लिटर पार्टिकल्स। शेड जो है बहुत ही पिंकिश टाइप का है और इसमें जो शेड मैंने परचेज़ किया है, सॉरी गाइस, इसमें शेड जो है सिर्फ सिंगल अवेलेबल किया गया है, बहुत सारे शेड नहीं हैं। मुझे लगा था कि इसमें शेड बहुत होंगे, लेकिन शेड सिर्फ एक है और वो भी बहुत पिंकिश है, वाइटिश टाइप का है। तो ये जो लूज़ पाउडर है ये एक तरीके का ट्रांसलूसेंट लूज़ पाउडर है जो वाइट टिंट में आता है और इसमें छोटे छोटे ग्लिटर पार्टिकल्स हैं जो कि किरकिरी टाइप का लुक देते हैं। स्मेल जो है लैक्मे के प्रोडक्ट से यूजली इसी तरीके की फ्रेगनेंस आती है, उसी तरीके की फ्रेगनेंस के साथ ये लूज़ पाउडर अवेलेबल किया गया है। ये जो है एक प्लास्टिक जार में आता है। सो गाइस, मैंने अपने फेस पे लगा रखा है लैक्मे का फाउंडेशन और उसके बाद मैं इसको यूज़ कर रही हूँ सेट करने के लिए। गाइस ये बहुत ही पाउडरी टाइप का है, वो तो पाउडर है तो पाउडरी होगा, लेकिन ये जो है बहुत ऐशी है। मतलब कि पहले तो लगाओगे तो आपको लगेगा कि ब्लेंड नहीं हो रहा, लेकिन धीरे धीरे ये ब्लेंड होने लगता है। इसमें ग्लिटर पार्टिकल्स हैं और ये बहुत सॉफ्ट है बनाना पाउडर। मैंने वैसे डैप डैप करके कोशिश करी तो नहीं हो रहा था, लेकिन इस तरीके से ये थोड़ा ब्लेंड हो रहा है और मेरे फेस टोन पे ये थोड़ा लाइट है, तो मुझे लगता है कि ये उनके लिए परफेक्ट है जिनका फेयर स्किन टोन है, उन पे तो बहुत अच्छा नेचुरल जाएगा। और एक ग्लिटरी पार्टिकल होने की वजह से एक शाइनी इफेक्ट लग रहा है और ये जो है बहुत सॉफ्ट है।
सो, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक रखें आप अपना ख्याल। Take care.